मान्य दगी देश की प्रचत्तर वर्षों की संसदी यात्रा उसका एक बार पुनस मरन करने के लिए और नए सदन में जाने से पहले उन प्रेरक प्रवलों को इतिहास की महत्वकों घड़ी को स्मरन करते हुए आगे बढ़ने का ये अउसर है हम सब इस इतिहासिक भवन से बिदा ले रहे हैं आज आदे के पहले ये सदन इंपिरियल डेजिस्लेटिव काउंसिल का स्थान हुआ करता था आज आदे के बाद ये संसद भवन के रुप में उसको पहचान में दिए ये सही है इस इमारत के निर्मार करने का निर्णा है विदेशी सासकों का था लेकिन ये बात हम न कभी भूल सकते हैं और हम गर्व से कह सकते हैं इस भवन के निर्मार में पसीना मेरे देशवाच्चों का लगा था परिश्रम मेरे देशवाच्चों का लगा था और पैसे भी मेरे देश के लोगों के लिए इस 75 वर्ष की हमारी यात्रा ने अनेक लोक्तांत्रिक परंपराओं और प्रक्रियाओं का उत्तम से उत्तम स्रजन किया है अर इस सदन में रहे हुए सब ने उसमें सक्रियता से योगदान भी दिया है और साक्षी भाव से उसको देखा भी है हम भले नए भवन में जाएंगे लेकिन पुराना भवन भी ये भवन भी आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा प्रेरणाग देता रहेगा ये भारत के लोगतंत्र की स्वर्णिम यात्रा का एक महत्वकुन अध्या है जो सारी दुनिया को भारत की रगों में लोगतंत्र का सामर्त कैसे है इसका परिचित कराने का काम इस इमारत से होता रहेगा अध्यलिय दिख जी अमर्त काल की प्रथम प्रभा का प्रकाश राष्ट में एक नया विश्वास नया आत्मविश्वास नया उमंग नये सपने नये संकल्प और राष्ट का नया सामर्त उसे भर रहा है चारों तरप आज भारत वासियों की उपलब्दी की चर्चा हो रही है और गवरों के साथ हो रही है यह हमारे 75 साल के संसद्य इतिहास का एक सामुहिक प्रयास का पर्याम है जिसके कारण बिश्व में आज वो गुण सुनाई दे रही है आजरे देग जी चंद्रयान तीन की सफलता नसिल कुर भारत पूरा देश अभिभूत है और इसमें भारत के सामर्थ का एक नया रूप जो अधुनित्ता से जुड़ा है जो विज्ञान से जुड़ा है जो टेक्नोलोजी से जुड़ा है जो हमारे विज्ञानिकों के सामर्थ से जुड़ा है जो एक सो चालीस करोर देश वाचों के संकल्प की शक्ती से जुड़ा हुआ है वो देश और दुनिया पर एक नया प्रभाव प्यदा करने वाला है यह सदन और इस सदन के माध्यम से मक्विद एक बार देश के विज्ञानिकों और उनके साथियों को कोटी कोटी बधाईया देता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ अधियन अध्यग जी यह सदन ने भुद्कान में जम नेम की समिट हुई थी सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित करके देश के इस प्रयास को सराह था आज जी ट्वेंटी की सभलता को भी आपने सर्वसम्मति से सराहा है मैं मानता हूँ देश वाच्चों का आपने गवरों बढ़ाया है मैं आपका आभाय व्यक्ता करता हूँ जी ट्वेंटी की सभलता एक सो चालिस करोर देश वाच्चों की है ये भारत की सबलता है, किसी व्यक्ति की सबलता नहीं है, किसी दल की सबलता नहीं है, भारत के फैडरल स्ट्ट्चर ने, भारत की वीविदेता ने, साट सानों पर दोसों से अधिक समीट और उसकी मैजबानी हिंदुस्तान के अलग-अलग रंग रूप में देश की अलग-अलग सरकारों ने बड़े आन बान शान सकी और ये प्रभाव पुरे विश्व भर के मन पर पड़ा हुआ है ये हम सब के सेलिपरेट करने वाला विश्व है देश के जवरवगान को बढ़ाने वाला है और जैसा आपने उलेक किया भारत इस बात के लिए गर्व करेगा जब भारत अज्यक्ष रहा उस समय आफरिकन यूनियन इसका सदर्च से बढ़ा मैं उस इमोशनल पल को भोल नहीं सकता हूँ जब आफरिकन यूनियन की गोश्रा हुई और आफरिकन यूनियन के प्रिस्डेंट उन्होंने एक इंटर्वे कहा कि मेरे जीवन में ऐसी पल थी शायद मैं बोलते बोलते रो पड़ू गया अब कलपरा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी अपच्छा और आशायपूरी करने का काम भारत के भागे में आया है आदेने देख जी भारत के प्रतिशक करने का एक स्वभाव कई लोगों का बना हुआ है और जब आजादी मिली तब से चल रहा है इस बार भी यही था कोई डिक्लेरिशन नहीं होगा असंबव है लेकिन ये भारत की ताकत है कि बहभी हुआ और विश्वा सर्वसम्यति से एक साहजा गोश्णा पत्र लेकर के आगे का रोल मेप लेकर के हाँ से प्रारंब हुआ है और अद्यक जी आपके नेतुरत्व में क्योंकि भारत के अद्धिक्स्ता नवेंबर के आखरी दिन तक है इसलिए अभी हमारे पास जो समय है उसका उप्योग हम करने वाले हैं और आपकी अद्धिक्स्ता में दुनिया भर के जो जी ट्विंटी के सदस्य हैं पी ट्विंटी पार्लिमेंट के स्पिकर्स की एक समीट की जैसे आप निगोशना की सरकार का आपके इस प्रहासों को पूरा समर्फन रहेगा पूरा सही योग है आदेने अद्धिक्जी हम सब के लिए गर्व की बात है का आज भारत विश्व मित्र के रूप में अपनी जगा बना पाया है पूरा विश्व भारत में अपना मित्र खोज रहा है पूरा विश्व भारत की मित्रता को अनुभोव कर रहा है और उसका मूर काराण है हमारे जो सौंसकार है बेच से विवेकानन तक जो हमने पाया है सबका साथ सबका विकास का मंत्र आज बिश्व को हमें साथ राने में जोड रहा है आदिने देख जी ये सदन से बिदाय लेना एक बहुती भावुक पल है परिवार भी अगर पुराना घर छोड़ करके नए घर जाता है तो बहुत सारी यादें कुछ पल के लिए उसको जगजोर देती है और हम जब ये सदन को छोड़ के जा रहे हैं तो हमारा मन मस्तिस्क भी उन भावनाओं से भरा हुआ है अनेये की यादों से भरा हुआ है खटे मिठे अनुभव भी रहे हैं नौक जोग भी रही हैं कभी संगर्ष का माहौल की रहा है और कभी इसी सदन में उत्साव और उमंग का माहौल भी रहा है ये सारी स्मृतिया हमारे साथ हम सब की सांजी स्मृतिया है ये हम सब की सांजी विरासत है और इसलिए इसका गवरों भी हम सब का सांजा है आजहाद भारत के नवनिर्मान से जुड़ी हुई अनेक घटनाए इन 65 वर्ष में यही सदन में आतार लेती हुई हमने देखी है आज हम जब इस सदन को छोड़ करके नए सदन की और प्रस्तान करने वाले हैं तब भारत के सामान ने मानवी की भावनाओं को जहां जो आदर मिला है सम्मान मिला है उसकी अभिव्यक्ति का भी अउसर है और इसलिए आदरिनिया देख जी मैं पहली बार जब सांसद का सदच से बढ़ा और पहली बार एक सांसद के रूप में है इस भावन में मैंने प्रवेश किया तो सहज रूप से मैंने इस संसद भावन के दोर पक्ति पर अपना शीष जुखा कर देखा इस लोग तंत्र के मंदिर को श्रद्धा भाव से नमन करते हुए मैंने पैर रखा था वो पल मेरे लिए भावनाओं से भरी हुई थी मैं कल्पना नहीं कर सकता था लेकिन भारत के लोग तंत्र की ताकत है भारत के सामान ने मानवी की लोग तंत्र के प्रति सद्धा का प्रतिमीम है कि रेल्वे प्रेट्फरम पर गुजारा करने वाला एक करीब परिवार का भच्चा पार्लामेंट को ही क्या था मैंने कभी कल्पना तक नहीं किसे कि देश मिझे इतना सम्मान देगा इतना अश्रवाद देगा इतना प्यार देगा कि सोचा नहीं जाते हैं आदेने देगी हम मैंसे बहुत लोग है जो संसद्ध्ध्वन के अंदर जो चीजे लिखी गई उसको पढ़ते भी रहते हैं कभी कभी उसका उलेक की करते हैं हमारे यह संसद्ध्ध्ध्ध्वन के प्रवेश द्वार पर एक चांदों के उबनिशत का एक वाक्य है लोग के द्वारम करके पुरा वाक्य है उसका मतलब ही होता है कि जनता के लिए दरवाजे खोलिए और देखिए कि कैसे वो अपने अधिकारों को प्राप्त करती है हमारे तुर्शी मुनियों ने लिखा हुआ हमारे प्रवेश भार पर लिखा हुआ हम सब और हमारे पहले जो यहां रहे है वो भी इस सत्यता के साक्षी है अधनियद्ध जी समय रहते जैसे जैसे वक्त बदलता गया यह हमारे सदन की संवरचना भी निरंतर बदलती रही है और अधिक समावेशी बनती गई है समाज के हर वर्क का प्रतिनिदी विवी तिताओं से भरा हुआ इस सदन में नजर आता है अनेक भाशा हैं अनेक बोरियां अनेक पहरवेश हैं अनेक खानपाने सदन के अदर सब कुछ है और समाज के सभी तपके के लोग चाहे वो सामाजिक रचना के हो चाहे आर्थिक रचना के हो चाहे गाउं या शहर के हो एक प्रकार से पूर रूप से समावेशी वातावर सदन में पूरी ताकत के साथ जन सामाने के इच्छा आकांचाओं को प्रकट करता रहा है दलीथ हो पीडीथ हो आदिवयसी हो पिछडे हो महिलाए हो हरने हर एक का धीरे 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 योगदान बढ़ता चला गया है अदरी ने देख जी प्रारम में महिलाओं की सदसंग का कम थी लेकिन धीरे धीरे माताओं बहनों ने भी इस सदन की गरिमा को बढ़ाया है इस सदन इस सदन के गरी में बहुत बड़ा बजलाओ आने में उनका योगदान रहा है आदेनिया देख जी प्रारम से अब तक एक मोटा मोटा हिसाब लगाता था करीब करीब साड़े साथ हजार से अधीख जन प्रतिनी दी दोनों सदरों में मिला करके योगदान दे चुके है इतने सालों में साड़े साथ अजार से करीब के जागए इस कालखन में करीब 600 महिला समसदों ने भी इस सदन की गरीबा को बढ़ाया है दोनों सदन और आदर्णिय दिख जी आप जानते हैं इस सदन में आदर्णिय इंदर्जीत गुपता जी थे 43 एर अगर मेरी दलते नहीं हो तो 43 एर इस सदन में लंबा समय बैठ करके इस सदन के साक्षी बनने का उनको सवखाज ये मिला अगरा और यही सदन है अदर्णिय दिख जी जहां शकीकूर ढह्मान जी 93 की एज में भी सदन में अपना योगदान देते रहे जब कि उनकी उमर 93 आदर्णिय दिख जी कि भारत के लोक्तंत्र की ताकत है कि 25 साल की उमर की चंद्रमणी मुर्मू इस सदन की सदत से बनी थी जिरब 25 साल की उमर की सबसे छोटी उमर की सदत से बनी थी अधनिय अधिक्ष महोदे बाद विबाद कटाक्ष ये सब कुछ हम सबने अनुभव किया है हम समने इनिशेट भी किया है कोई बाद नहीं है लेकिन उसके वाव जुद्धी शाइद जो परिवार भाव हम लोगों के बीच में रहा है हमारे पहले की पीडियों में भी रहा है जो लोग प्रचार माद्यमों से हमारा यहां का रूप देखते है और बहार निकते ही हमारा जो अपना पन होता है, परिवार भाव होता है, वो एक अलग ही उचाईपन ले जाता है, और ये भी सदन की ताता है, एक परिवार भाव, और उसके साथ साथ, हम कभी कड़वाहट पाल करके नहीं जाते हैं, हम उसी प्यार से सदन छोटने के कई वर्षों के बाद भी मिल जाए, तो भी उस प्यार को कभी भूलते नहीं है, उस ने भरे याद दिनों को भूलते नहीं है, वो मैं अनुभव कर थकता हूँ, हमारे पहले भी और वर्तमाद भी है, हमने कई बार देखा हैं, अनेक संकटों के बाउजित भी हैं, अनेक असुभी धाओं के बाउजित भी हैं, साउसद सदन में आये हैं, और उन्होंने शारीर पीड़ा भी असाईय हो तो भी, सदन में एक साउसद के रुप में, जन प्रतिंदीदी के रुप में अपना कर्तब भी निभाया है, ऐसी अनेक घटनाएं, आज हमारे सामने हैं, गंबीर गंबीर बिमारियों के बाउजित भी, कोई विल्चेर में आना पड़ा, किसी को डॉक्टरों को बाहर खड़े रखकर के अंदर आना पड़ा, लेकिन सभी साउसदों ने, कभी ने कभी इस प्रकार से, अपनी भूमी का निभाई, कोरोना काल हमारे सामने उदा रहा है, हर परिवार में रहता था कहीं बाहर जाए तो मौत को बुलावा नब दे दे, उसके बावजुद भी, हमारे माननिय सामसत, दोनों सदन में, कोरोना काल के इस संकट की धड़ी में भी सदन में आये, अपना कर्वत में निभाया है, हमने राश का काम रुकने नहीं दिया, आवश्यक्ता पड़ी, डिस्टन्स रगना भी था, और बार बार टेस्टिंग भी करना पड़ता था, सदन में आते थे, लेकिन मास पहनना पड़ता था, बैटले की रिचना भी अलग-अलग की, समय भी बदले गए, हर चीज के साथ, राश का काम रुकना नहीं चाहिए, इस भाव से सभी सदस्यों ने, इस सदन को अपने कर्वत में का महतोपुन अंग माने, समसब को चलाए रखा हो, और मैंने देखा है कि सदन से इतना लगाव लोगों का रहता है, कि पहले कभी हम देखते थे, कोई 30 साल पहले समसब रहा होगा, कोई 35 साल पहले रहा होगा, लेकिन वो सेंटर होल तो जुरू आएगा, जोसे मंदीर जाने के आदत होती है, वैसे उनको सदन में आ जाता है, एक आत्मिय भाव से जुड़ा हो जाता है, और ऐसे बहुत से पुराने लोग है, जो आते है जाते हैं मन करता है, जर चलो एक चक्कर काटते है, आज उनका जन पतेरी देकिन आते दाई तो नहीं है, लेकि भूमी के प्रतिवन का लगाव हो जाता है, ये सामर्त ह होता है इस सधन का, अधन ये अध्यक्ष महद है, आजाती के बात, बहुत बड़े पते विद्वान लोगों ने बहुत आशंकाई वेक्तिक की थी, पता नहीं देश का क्या होगा, चल पाएगा कर ने चल पाएगा, एक रहेगा बिखर जाएगा, लोगतंतर बना रहेगा पचासो, लेकिन इस देश की समस्त की ठाकत है, कि पूरे विश्व को गलत सिद्ध कर दिया, और ये राश्ट, पूरे सामर्त के साथ, आगे बढ़ता रहा, अर इस विश्वात से, कि हम बहे आशंकाई होंगी, गने काले बादल होंगे, लेकिन सफलता प्राप्त करते रहे और ये हम सब लोगों ने, हमारी पूरानी पीडियों ने मिल करके, इस काम को करके दिखाया है, इसका गवरवगान करने का ये अफसर है, अधने दजी, इसी भवन में, दो साल ग्यारा महने तक, संविधान सभाजी बैठके भी और उसे, देश के लिए, एक मार वर्षक, ज आज भी हमें चलाता है, हमारे समिधान दिया, और 26 नवर्बर 1949 को, जो समिधान हमें मिला, वो 26 जन्वरी 1950 को लागू हुआ, इन 75 वर्षों में, सबसे बड़ा जो अचिवमेट है, वो यह है, कि देश के सामान्य मानवी का, इस संसत पर विश्वास बढ़ता ही गया है, और लोक तंत्र की सबसे बड़ी ताकत यही है, कि इस महान संसता के परती, इस महान इस्टिटूशन के परती, इस विवस्था के परती, उनका विश्वास अतूट रहे, विश्वास उनका बना रहे, इन 75 वर्षों में, हमारी संसत ने, जन भावनाओं की अभीवक्ति का भवन भी बना दिया, यहाँ जन भावनाओं की पुर्जोश अभीवक्ति, और हम देखते हैं, राजेंदर बावु से लेकर डॉक्टर कलाम, रामलाती कोवीद, और अभी द्रगो दिमुर्वु जी, इन सब के सम्मधन का लाव, हमारे सदनों को मिला है, उनका मार्दर्शन मिला है, आदिर निद्रिक जी, पंडित नहरु जी, जी, सात्री जी, वहाँ से लेकर के अटल जी, मनमोंसी जी तक, एक बहुत बड़ी स्रंखा, जिसने इस सदन का नेत्रतों किया है, और सदन के माज़न से देश को दिशा दी है, देश को नए रंग रूप में ढालने के लिए, उन्होंने परिशम किया है, पुर्शार्त किय है, आज उन सत्पा गवरवगान करने का भी आउसरा है, आदने अब देख जी, सरदार वल्लब भाय पटे, लोहिया जी, चंदरशिकर जी, अडवानी जी, नजाने अंगिनित नाम, जिनोंने हमारे इस सदन को सम्रुद्द करने में, चर्चाओं को सम्रुद्द करने में, देश के सामान यसे सामान ने व्यक्ति की आवाज को ताकत देने का काम, इस सदन में किया है, विश्व के भी अनेग राष्टा जेक्षों है, हमारे इन सदनों को सम्मोदित करने का भ भारत के लोगतंत्र के प्रती आदर का भाव व्यक्त्र हुआ है। आदर नियर्दग जी उमंग उच्छा के पल के बीच भी कभी सदन के आँख से आशु भी बहे। यह सदन दर्द से भर गया जब देश को तीन अपने प्रधान मंत्री उनको अपने कारकालमाई खोने की नोबत आई। नहरू जी शांत्री जी और हिंद्रा जी तब यह सदन अस्रू भीनी आँखों से उन्हें बिलाई दे रहा था। अधनियत जी अनेक चुनोतों के बावजुद्धी हर स्पीकर ने हर सभापती ने बहतरीन तरीके से दोनों सदनों को सुचार रूप से चलाया है और अपने कारकालमे उन्होंने जो निरने किये वो निरने मावलंकर जी से काल से चुरू हुए हो या सुमित्रा जी के कालखन के हो या बिला जी के आज भी उन निरने को रेफरेंस पॉइंट माला जाता है। ये काम हमारे करीब सत्रा स्पीकर और उसमें दो हमारी महिला स्पीकर ने भी और मावलंकर जी से लेकर के सुमित्रा अताय तक और बिला जी कामारता स्पीकर आज भी हमें मिल रहा है। हर एक नियब के अपनी शाहिदी रही है। लेकिन उन्होंने सब को साथ ले करके नियमों कानूनों के बंदन में इस सदन को हमेशा उरजवान बनाए रखा है। मैं आज उन सभी स्पीकर महुदय को भी आज बंदन करता हूँ। अब नंदन करता हूँ। अधनिय अधड़ जी यह सही है कि हम जन प्रतिनी दी अपनी अपनी भूवी का निभात हैं। लेकिन साथ त्यक्रून तरीय से हमारे बीच जो टोली बैठती हैं। उनकी भी कई पीडिया बदल गई है। कभी कागेज लेके दोड़ते हैं। उनका भी योगदान कम नहीं है। हमें कागेज पत्र पहुँचाने के दोड़ते हैं। सदन में कोई गलत गलती न हो जाए, उसके दिर्णे में कोई गलत न हो जाए explorory उसके लिए बढा़ने रहते हैं। जो काम इनके द्वारा हुआ है उसने भी सदन के quality of governance में तेजी लाने में बहुत बड़ी मदद की है मैं उन सभी साथियों का और इनके पूर्वे में जो रहे हैं उनका भी रिदाई से अभिनंदर करता हूँ इतना ही नहीं सदन मडलब ये खंड ही नहीं है इस पूरे परिशन अनेक लोगों ने किसे ने हमें चाहरी पिलाई होगी पानी पिलाया होगा किसे ने रात रात चली हुई सदन को related बूखा पर रहने नहीं दिया होगा कई प्रकार की सिवाइं की होगी किसे ने माली ने इसके बाहर के environment को थबा रा होगा किसे ने इसकी सफाय की होगी नचाने कितने ही ऑंकिनित लोग होंगे जिनों ने हम सब अच्छे धंग से काम कर सके और यहां जो काम हो वो काम बेश को आगे बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक तेजी से हो उसके लिए जो माहोल बनाना विवस्ता बनाना उसके लिए जिस जिस ने योगदान दिया है मेरी तरब से भी और इस सदन की तरब से भी मैं उनका विशेश उसे नमन करता हूँ अधर नियत जी लोक तंदर का इस सदन आतंग के हमला हुआ पूरे विश्वम है यह आतंग के हमला इक इमारत पर नहीं था यह मदरब डेमोक्रिसी एक प्रकार से हमारी जिवात्मा पर यह हमला था यह देश उस घटा को कभी भूल नहीं सकता है लेकिन आतंग के उसे लड़ते लड़ते सदन को बचाने के लिए और हर सदस्य को बचाने के लिए जिन्होंने अपने सीने पर गोलिया जेवी आज मैं उनको भी नमन करता हूँ हमारे बीच नहीं है लेकिन उन्होंने बहुत बड़ी रक्षा की है हदर नियत्य जी जब आज हम इस सदन को छोड़ रहे हैं तब मैं उन्पत्रकान मित्रों को भी याद करना चाहता हूँ जिन्होंने जीवन में कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने पूरा जीवन अपने कारकाल में संसत के काम को ही उन्होंने रिपोर्ट किया है एक प्रकार जो वो जीवन शाक्षी रहे हैं उन्होंने यहां की पल-पल की जानकारी देश तक पहुंचा ही और तब तो यह सारा टेक्नलोजी अवैलेबल नहीं थी तब वो ही लोग के तो your heart पहुंचाते थे और उनका सामर्धदा को अंदर की भी पहुंचाते थे और अंदर के अंदर की भी पहुंचाते और मैंने देखा के ऐसे पत्रकारु था जिनों ने सूसत को कभर किया शायद उनके नाम जाने नही जाते होंगी लेकिन उनकी काम को कोई भूल नहीं सकता है और खबरों को रिये नहीं भारत की इस विकास यात्रा को संसद भवन से समझने के लिए उन्होंने अपनी शक्ति खपा देती है आज भी पुराने जो पत्रकार मित्र मिल जाते हैं और जिन्होंने कभी संसद को कवर किया हूँ तो ऐसी अन्नून चीजे बताते हैं जो उन्होंने अपनी आँखों से देखी होती है कान से सुनी होती है जो हचरच करने वाली होती है अन्य एक प्रकार से जेसी ताकत यहां की दिवारों की रही है वैसा ही दर्पन उनकी कलम में रहा है और उस कलम में देश के अंतर संसद के प्रती संसद सदच्छों के प्रती एक अहो भाव का भाव जगाया है मैं आज कई पत्रकार बंदों के यह रहनी होंगी लेकिन मेरे लिए जेसा यह सदन छोड़ना भाव पर है मैं पक्का मानता हूँ इन पत्रकार बंदों के लिए भी यह सदन छोड़ना उतना ही भाव पर होगा क्योंकि इनका लगाव हम से भी जादा रहे है कुछ तो पत्रकार ऐसे होंगे जो हम लोगों के ट्रम से भी सबहे है उन्हों है काव किया होगा हाच उनके उस महत्पुन लोक तंतर की ताकत बनने के लिए योगदान देने के भी याद करने का उसा है आदेनियत देख जी जब हम सधन के अंदर आते हैं हमारे यहां नाद ब्रह्म की कल्पना है हमारे सात्र में माना गया है किसी एक स्थान पर अनेक बार एकी लए में उच्चानन होता है तो वो तपोस्थली बन जाता है उसके एक पॉजिटिव वाइब होते है नाद की एक ताकत होती है जो स्थान को सिद्धी स्थान में परिवर्तित कर देती है दमान तव यह सदन भी को साथ साड़े साथ हजार जन्पतिनीदियों के द्वारा बार बार जो सब्द गूंगे है जो बाणी यहां गूंगी है उसने इस सदन में हम बैठकर आगे चर्चा करे या न करे लेकिन इसकी गूंज इसे तिर्थक शेतर बना देती है एक जागरत जगा बन जाती है और लोग कंत्र की सप्रोती सद्धा रखेंवाला ग्रेक्टिज आज चे प्पटास साल के बाद भी जब नहां देखने के लिए भी आएगा तो उसे उस गूंज की अनुभूती होगी कि कभी भारत की आत्मा की आवाज यहाँ पर गुंज दी थी और इसलिए देखना होगे यह वो सदन है जहां कभी भगत सी बटकेश्वर दब्त उन्हाँ अपनी बीरता सामर्त से अंग्रेज सल्तनत को जगा दिया का बम का धमाका करका वो बम की गुंज भी जो देश का भरा चाहते हैं उनको कभी सोने नहीं देती अधनिय देख जी यह वो सदन है जहां पंडीची को इसलिए भी याद किये गानेक बातों के लिए याद करेंगा लेकिन हम जुरू याद करेंगे इसी सदन में पंडीत महरू का at the stroke of midnight की गुंज हम सब को प्रेरीद करती रहेगी और इसी सदन में अटल जी ने कहा था वो शब्द आज भी गुंज रहे इस सदन में सरकारे आएगी जाएगी पार्टिया बनेगी बिगड़ेगी लेकिन ये देश रहना चाहेगी आदे निया देख जी पंडीत नहरू की जोगों प्रारंबी की मंत्री परिशक थी बाबा साब आमवेड कर जी एक मंत्री के रुप में दुनिया की बेस प्रक्टिसिज भारत में लाने पर बहुत जोर दिया करते थे फैक्टरी कानून में अंतराश्चिय सुजाओं को सामिल करने पर बाबा साब सरभादिक आगरे ही रहे थे और उसका परिणाबाद देश को लाब मिल रहा है बाबा साब आमवेड करने देश तक नेरुजी की सरकार में बाबा साब आमवेड कर एक बात हमेशने कहते थे कि भारत में सामाजिक न्याय के लिए भारत का उद्यों की करन होना बहुत जरूरी है क्योंकि देश के दलीत पिछणों के पास जमीन ही नहीं है तो क्या करेगा अउद्योगी करण होना चाहिए और बाबा साहब इस बाद को मान करके डॉक्टर शावर साहथ मुखर जी जो पंडित नहरू के मंत्री थे उन्होंने इस देश में और पहले वानीचय मंत्री के रूप में और उद्योग मंत्री के रूप में उन्होंने इंडूस्ट्री पॉलिसी देश बलाई थी आज भी कितनी ही इंडूस्ट्री पॉलिसी बनें लेकिन उसकी आत्मा वही होती है जो पहली सरकार के जी और उनका भी बहुत प्राहेम योगदान रहा था आधिनियोद्रिक जी लाल बादुर शास्त्री जी ने 65 के युद्ध में हमारे देश के जवानों में का होसला बुलंद करना उनके सामर्थ के लिए को पूरी तरह राष्ट्रेश पे जोगदाजे की प्रेणा इसी सदन वे से दी थी लाल बादुर शास्त्री का और यहीं पर उन्होंने ग्रिन रिवलुशन के लिए एक मजबूत नीव लाल बादुर शास्त्री जेनर की थी अधे निर्थिक जी बंगलादेश की मुक्ति का अंदुरन और उसका समर्खन भी इसी सदन ने इंद्रा गांदी के नेतुरत में पिया था इसी सदन ने इमर्दंसी में लोग तंतर पर होता हुआ हमला भी देखा था और इसी सदन ने भारत के लोगों की ताकत को एसास कराते हुए मजबूत लोग तंतर की बापसी भी इसी सदन ने देखी थे वो राश्रिय संकर्प भी देखा था ये सामर्थ भी देखा था आदिन्य देख जी ये सदन इस बात का हमेशा रणी रहेगा तो इसी सदन में हमारे पूर्व प्रधान मत्री चरंशी जी ने ग्रामिन मंत्रा ने का गठन किया था इसी सदन में मत्तदान की उमर 21 से 18 करने का निरने हुआ था और देश की युवापीड़ी को इसका योगदान देने के लिए प्रेरित किया गया है उत्साइद किया गया था हमारे देश ने गड़बंदनों की सरकारें देखी पिपी सिंग जी हो चंदर से कर जियर बात में एक सिलसिला चला लंब्ने अरसे से दिशा में देश जा रहा था आर्थिक नीतियों के बोच तरे देश दबा हुआ था लेकिन नर्थि माराव की सरकार थी जिन्हों ने हम्मत के साथ पुरानी आर्थिक नीतियों को छोड़ करके नई राह पकड़ने का फैस्ता किया था जिसके आज देश को परणाम देखी कि अटल वेहरी वाधपईजी का ने सरकार भी हमने इसी सदन ने जिए कि सभश्चिक अब्यान देश में आज वो महत्वकून बन लएगा है कि आदिवासी कारले मंत्रा ले अटल जी ने बनाया नौर्थ इसका मंत्रा ले अटल जी ने बनाया नुक्लियर ट्रेस भारत के सामर्थ का परिचाएग बन गया और इसी सदन में मनमोन जी की सरकार केश फॉर बोट को भी उस कांड को भी सदन में देखा हादे नियर देख जी सबका साथ सबका विकास का मंत्र अनेक अहित्यासिक दिनने दसकों से लंबित विशह उनका स्थाई समाधान भी इसी सदन में हुआ आर्टिकल 370 ये सदन हमेशा हमेशा गर्व के ताब कहेगा ये सदन के ताब कहेगा वन लेशन वन टेक्स वन नेशन वन टेक्स जी एस्टी का निर्णे भी इसी सदन ने किया वन रैंग वन पेंशन ओ आरोपी ये भी इसी सदन ने देखा गरीबों के लिए दस प्रतिशत आरक्षान कोई विवाद के बिना पहली बार इस इसमें करने में सब्वाद लेए आदरिय अद्यक जी भारत के लोक तंत्र में तमाव उतार चड़ाओ हमने देखे हैं और ये सदन लोक तंत्र की ताकत है लोक तंत्र की ताकत की साक्षी है जन विश्वास का इकेंदर विंदु रहा है इस सदन की विशेता देखिए और दुनिया के लोगों का आज भी आत्रिज होता है ये सदन है जिसमें कभी चार सांसद वाली पार्टी सत्ता में होती थी और सोब संदस वाली पार्टी विपक्ष में बैठती थी ये भी सामर्थ इस सदन के लोकतंत्र की ताकत का परिचे कराता है और यही सदन है जिसमें एक वोट से एक वोट से अटल जी की सरकार गई थी और लोक तंत्र की गरिमा को बढ़ाया था, ये भी इसी सदें में हुआ आज अनेक छोटी-छोटी रीजिनल पार्टियों का प्रतनिदीत हुआ, हमारी देश की विवित्ता को, हमारे देश की एस्पिरेशन का, एक प्रकार दे, वो आकर्शक केंद्र बिंदु बना है, आज अन्डियों देख जी, इस देश में दो प्रधान मंत्री ऐसे रहे, मुरार जी भाई वीपी सी, एक प्रजार से कॉंग्रेस में जीवन खपाया था, लेकिन एंटी कॉंग्रेस गवर्न का नेतुत्व कर रहे थे, ये भी इसकी विशेस्ता थी, और हमारे अंदर पर जाने की त्यारी कर रहे थे, निवरुति की गोश्णा कर चुके थे, लेकिन ये लोग तंतर की ताकत देखिए, स्तधन की ताकत देखिए, वो प्रधान मंत्री के रूमें पांट साल हमारी सेवा कर देखिए, अधनियों जी जी, सब की सहमती से, कठीन से कठीन कारिय हो पर जीन साल थी, अटल जी की सरकार थी, इसी सदन ने, तीन राज्यों का गठन सर्वश्कृति से किया, और बड़े उमंग उत्सा से किया, जब 36 गड़ की रचना हुई, तो उत्सव 36 गड़ ने भी मनाया, उत्सव मद्रदेश ने भी बनाया, जब उत्राखन की रचना के तो उत्सव उत्तर प्रदेशने भी बनाया पॉत्सव उत्तर प्रदेशने भी बनाया जब तो उत्सव जारखन झार्खंड़े भी लिए विखाद ये हमारे सदन क्या सामर्त है, सब सहमति का वाताओं बना करके, लेकिन कुछ कड़वी यादे वो भी है, कि तेलंग अना के हक को दबोचने के लिए भारी प्रयास हुए, खुन की नदिया भी वही, और बनने के बार, न तेलंग अना उस्व मना पाया, न आंद्र उस्व मना पाया, एक कटूता के बीज बो दिये गए, अच्छा होता, उसी उमंग और उच्छा के साथ, हम तेलंगना का निर्मान करते, तो एक नई उचाई परा तेलंगना पहुँच चुका होता, आदनिय देग जी, समिंदान सभाने, आदनिय देग जी, इस सदन की परंपरा रही है, सम्भीदान सभाने, कुछ समय, अपना दैनिक भत्ता, 45 रुपिय से कम करके 40 कर दिया था, उनको लगा, हमें इसको कम करना चाहिए, आदनिय देग जी, यही सदन है, केंटिन में मिलने वाली सबसीड़ी जो, बहुत कम पैसे में खाना मिलता था, इसी सदस्यों ने, उस सबसीड़ी को भी खतम कर दिया, और पूरा पैसा दे करके अब केंटिन में खास, आदनिय देग जी, कोरोना काल में जब जरूर्ट पड़ी, तो यही सांसद, जोनोंने एंपी लेड़ी फंड को छोड़ दिया, और देश को इस संकट की घड़ी में, मदद करने के लिए आ सदों ने अपने कनखा में 30 प्रतिशत, 30 प्रतिशत कटोती की, और उन्होंने देश के सामने आये हुए संकट में, अपनी बहुत बड़ी जिम्मेवारी निभाई, आदनिय देग जी, हम गर्व से कह सकते हैं, यह सदन में बैटे हुए लोग भी कह सकते हैं, हमारे हमारे यहां, जन प्रतिशत कानून में, समय समयर पर कठोरता बरती है, नियम हमने ही लाँ दे, हमने ही काय कि अग नहीं, जन प्रतिशत के जीवन में यह नहीं हो सकता, मैं मानता हूँ, यह जीवन तो लोग तंतर का बहुत बड़ा उदाना, और यह सदन ने दिया है, यही मानिये सांसदों ने दिया है, और हमारी पुरानी पिड़ी के सांसदों ने दिया है, और मैं मनता हूँ, कभी-कभी उन चीज़ों को भी याद करना चाहिए, आदे यह देट जी, हम जो वरतमान सांसद है, उनके लिए तो इभी इषे सवभाग्य का अऊसर है, सवभाग् कल और आज से जुनने का हमें अवसर मिल रहा है और आने वाली कल निर्बान करने का एक नया विश्वाद, नया उमंग, नये उस्साग्यदार हम यहां से विदाय लिने वाले हैं आज का दिवस, सिर्फ और सिर्फ इस सदन के सभी साड़े साथ हजार जल्पतिनी दिराय चुके हैं, उनके जवरोगान का पौना है, इन दिवारों से हमने जो प्रेणा पाई हैं, जो नया विश्वाद पाया है, उसको लेकर जाने का है, बहुत ही बात ऐसी थी, जो सदन में हर किसी की ताली की हगदार थी, लेकिन शायद राजनिती उसमें भी आड़े आ रहे हैं, नहरू जी के योगजान का गवरोगान अगरी सदन में होता है, कौन सदन से होगा जिसको ताली बजाने का मन न कर दे, लेकिन उसके उसके बावजुद भी, देश के लोक तंतर के लिए बहुत जरूरी है, हम सबने अपने आँ सोच लें, आगर नियों देख जी, मुझे पुरा विश्वास है, कि आपके मारदर्शन में, और इस अनुभवी मानिये संसदों के सामर्तस है, हम नई संसद में जब जाएंगे, तो नई विश्वास के साथ जाएंगे, मैं फिर एक बार आज पुरा दिवस आपने इन पुरानी स्पूर्तियों को ताजा करने के लिए दिया, एक अच्छे वातावर्ण में सब को याद करने का मोका दिया, इसके लिए मैं आप सब का आपका रदेशा भार वेक्त करता और मैं सभी सदस्वों से आगरे करूंगा, कि अपने जीवन के ऐसी मधूर यादों को यहां हम जुरूर वेक्त करें, ताकि देश तक पहुंचें, कि सचमुच में यह हमारा सदन, यह हमारे जन प्रतियों की जतिवीदी, सच्चे अर्थ में देश को समर्कित हैं, इसका भ अपनानों के जतिडीदी एल नहे जल सकतित, कि सचमुच में पादो क्या जसन, यह हमारा थो यह हमारे ही जिएurryदी तकार अमर्णावर, कि यह हमारे को समया कि अपन।, यह हमारे जाता हैं, हमारे कि समयूर का बदोश।